नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं लेकर आई हूँ आज kitchen में काम आने वाले amazing kitchen tips. तो चलिए फिर पहला kitchen tips देख लेते हैं। तो पहला kitchen tips ये है दोस्तों कि अक्सर देखे होंगे कि नमक और शक्कर में ना बारिश के मौसम में नमी आ जाती है, गीलापन आ जाता है। तो इसे गीलापन को दूर करने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर लिया है हमने चावल। तो यहाँ पर लिया हमने टिश्यू पेपर, तो इसमें चावल को डाल देंगे इस तरीके से थोड़ा सा। तो चावल में नमी सोखने की क्षमता होती है, तो नमी को चावल सोख लेता है। तो इस तरीके से इसको चावल को बांध ले या पोटली बना ले। तो इस तरीके से मोड़ ली हूँ मैं। अब इसमें लगा देते हैं रबड़। तो आप चाहे तो इसे धागे से भी बांध सकते हैं इस तरीके से। बांधने के बाद इसको शक्कर के डिब्बा में डाल देते हैं इस तरीके से। इससे सारा नमी को ये चावल सोख लेगा। तो चलिए फिर दूसरा टिप्स देख लेते हैं। तो दूसरा टिप्स में भी सेम प्रोसेस है। तो इसे हम डाल देंगे नमक के नमक के डिब्बे में। तो इस तरीके से हमने चावल लिया है, इसको भी इसी तरीके से मोड़ लेंगे। देखिए इस तरीके से मोड़ लेंगे। आप चाहे तो पोटली भी बना सकते हैं। तो इसे भी रबड़ से बांध देते हैं इस तरीके से। अब इसे डाल देंगे नमक के डिब्बे में इस तरीके से। इस तरीके से आप शक्कर नमक को गीला होने से बचा सकते हैं। तो हमारा वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो चलिए फिर तीसरा टिप्स देख लेते हैं। तो तीसरा टिप्स हमें यहाँ पर लिया है मैंने लौंग है, ये पाँच छः कली लौंग है। तो इसको मैं डाल दूँगी शक्कर के डिब्बे में। तो अक्सर देखे होंगे कभी-कभी चींटी आ जाता है ना शक्कर के डिब्बे में, तो इसे चींटी से बचाने के लिए हम इसमें लौंग डाल दिए हैं। इससे बिल्कुल भी चींटी नहीं आएगी, चींटी से आप बचा सकते हैं।